हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। हरियाणा की भर्तियाँ व 2024 के चुनाव। दोस्तों, हरियाणा में ग्रुप सी की भर्ती है, वो कोर्ट में जाई हुई है, बत्तीस हज़ार पद है। हरियाणा में टीजीटी की भर्ती है, वो कोर्ट में जाई हुई है। हरियाणा में ग्रुप डी की भर्ती चल रही है, वो कोर्ट में जाई हुई है। तो और भी बहुत सारी भर्तियाँ हैं और अब सीधा सीधा इलेक्शन के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ेगा। अब सरकार क्या डिसीजन लेती है, क्या नहीं लेती है। देखिए क्या कुछ लिखा गया है एक आर्टिकल में, क्या कुछ बताया गया है। ये देखिए, ये आज के न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल छापा हुआ है, 2024 के चुनाव और हरियाणा सरकार की भर्तियाँ। मुख्यमंत्री मनोहर लाल है ना, वो बार बार दावे कर रहे हैं डंके की चोट पे कि नौ साल में एक दशमलव दस लाख सरकारी नौकरियाँ बिना पर्ची और बिना खर्ची युवाओं को दी है। ये बात तो अब भी हो जाएगी, लेकिन भर्तियाँ होगी तब होंगी। गलियारे में चर्चा है कि विधानसभा चुनाव में सरकारी भर्तियाँ भी एक बड़ा चुनावी मुद्दा बनता है। वर्ष 2019 में एक साथ ग्रुप डी के अठारह हज़ार से ज़्यादा युवा भर्ती किए थे। इसका असर यह हुआ था कि जींद उपचुनाव में भाजपा की बड़ी जीत हुई थी। वर्ष 2019 के 2019 के चुनाव में भाजपा सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर जीत कर आई थी, मगर पिछले लगभग तीन साल से सरकारी भर्तियाँ नहीं हुई है। इससे युवाओं में नाराज़गी है नाराज़गी है जो सोशल मीडिया पर जाहिर करते भी रहते हैं। गलियारे में चर्चा है कि अगर ये भर्तियाँ नहीं हुई तो युवाओं में नाराज़गी बढ़ती जाएगी। ये सरकारी भर्तियाँ नहीं होने दे, नहीं होने या होने में देरी का कारण कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीईटी है। सीईटी की घोषणा के तुरंत बाद पहले की सारी भर्तियाँ हैं वो वापस ले ली गई और उसके बाद आज तक एक भी पद है वो नहीं भरा गया। और सरकार कितने स्पीड से काम कर रही है इसका एग्जाम्पल भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि हरियाणा में सरकारी कॉलेजों में साठ प्रतिशत जो पद हैं सहायक प्रोफेसर के वो खाली पड़े हैं। लगभग पाँच साल से इन पदों पे भर्ती नहीं हुई है। हाई कोर्ट ने भी टिप्पणी की थी कि साढ़े चार हज़ार से साढ़े चार साल से भर्तियाँ क्यों नहीं हुई। हाई कोर्ट ने सरकार से शपथ पत्र मांगा था। ये भर्तियाँ करने के लिए दो साल से नियमों में संशोधन नहीं हो रहा है, अभी तक संशोधन नहीं हुआ है। संशोधन संशोधन होगा जब ये भर्तियाँ आएगी। दूसरा, हरियाणा पुलिस में पुरुष सिपाही के पाँच हज़ार और सिपाही के एक हज़ार पदों पर भर्ती होनी है। इसमें भी आपके नियमों में संशोधन होना है, इसलिए भर्तियाँ नहीं हो पाई।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल चाहते हैं कि भर्तियाँ जल्द से जल्द पूरी हो, मगर हमारा सिस्टम वो दुरुस्त नहीं है। गलियारे में कहा जा रहा है कि नियमों में संशोधन करना मात्र दो घंटे का काम है। दो घंटे में नियम संशोधन होकर तैयार हो सकते हैं, लेकिन हमारे जो सरकारी डिपार्टमेंट है शायद बहुत सारी कमियाँ उनमें, जिसकी वजह से भर्तियाँ नहीं हो पा रही है। बत्तीस हज़ार की भर्तियाँ कोर्ट में अटकी पड़ी है, ठीक है, टीजीटी की कोर्ट में अटकी पड़ी है, जेबीटी की भर्ती सात साल से नहीं है, एमपीएचडब्ल्यू की भर्ती भी नहीं हुई है, ठीक है, उम्र निकलती जा रही है, तेरह हज़ार ग्रुप डी के पद है, वो मामला कोर्ट में अटका पड़ा है। तो जब तक मामला ये ठीक नहीं होगा तब तक सरकार को इलेक्शन में बेनिफिट नहीं होगा। और अब कहा जा रहा है कि 2024 में शायद भर्तियां हो जाए। अब देखो जी सरकार अपने इलेक्शन के चक्कर में क्या गेम खेलती है क्या नहीं। आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।